बच्चों, अगर टोटल अप्रोप्रिएशन नेट प्रॉफिट से और या net profit plus interest on drawing से ज़्यादा होते हैं तो पार्टनर्स को हम अप्रोप्रिएशन केवल उतना ही दिया करते हैं जितना प्रॉफिट अवेलेबल होता है। इस चीज़ को मैं आपको क्वेश्चन नंबर 52 के जरिए समझाने जा रहा हूँ। बुक है आपका Ts grewal और चैप्टर का नाम partnership fundamentals है और ये जो बुक का एडिशन है 2022 है। इसमें Kabir और zoravar की सैलरी 24 24,000 ईच है per annum. Interest on capital जो निकल कर आया था at the rate five percent per annum, वो Kabir का छब्बीस हज़ार, zoravar का सोलह हज़ार और Parul का दस हज़ार आया है। और कमीशन जो Parul को मिलना है वो एक लाख निकल कर आया है, सेल का दो परसेंट जो कि सेल है पचास लाख। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग सबका फिफ्टीन हंड्रेड आया है because साठ हज़ार के हिसाब से पाँच परसेंट निकाला गया है और आधे साल का फाइव परसेंट पर एनम के हिसाब से। तो अवेलेबल प्रॉफिट केवल और केवल एक लाख साठ हज़ार है, मगर ये सारे अप्रोप्रिएशन आप जोड़कर देख लीजिए, ये अब दो लाख आ रहा है। इसके अलावा एक बात और कही गई है कि ten percent of diesel profit general reserve में ट्रांसफर करना है। बच्चों, इस क्वेश्चन में ये पॉइंट भी कहा गया था कि जो टेन परसेंट ऑफ डिविजिबल प्रॉफिट है वो जनरल रिजर्व में डाला जाएगा, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं कि अप्रोप्रिएशन ही अवेलेबल प्रॉफिट से ज़्यादा है, तो जनरल रिजर्व का पॉइंट तो कोई वैलिड ही नहीं रहता, क्योंकि डिविजिबल प्रॉफिट बचने वाला ही नहीं है। अब पार्टनर्स को अप्रोप्रिएशन भी कम कम मिलने वाला है और एग्जैक्टली कितना मिलने वाला है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप लोग ये देखिए, Kabir को टोटल पैसा मिलना है पचास हज़ार सैलरी और इंटरेस्ट का, zoravar को मिलना है चालीस हज़ार सैलरी और इंटरेस्ट का, Parul को मिलना है एक लाख दस हज़ार इंटरेस्ट का और कमीशन का। इन तीनों के अमाउंट का अप्रोप्रिएशन का रेशियो निकाल लीजिए अप्रोप्रिएशन का, तो पाँच चार और ग्यारह आता है। तो जो अवेलेबल प्रॉफिट है उसको पाँच चार ग्यारह के रेशियो में बांट दिया जाएगा अमंग थ्री ऑफ देम। कुछ इस तरह से बांटा जाएगा। देखिए, Kabir के हिस्से में आया चालीस हज़ार, Parul का zoravar के हिस्से में आया आपका बत्तीस हज़ार और Parul के हिस्से में आया एटी एट थाउजेंड। तो जो टोटल अप्रोप्रिएशन को अकाउंट में इस तरह से दिखाया जाएगा बच्चों, देख लीजिए। बच्चों, इन अप्रोप्रिएशंस को इस तरह से भी बांटा जा सकता था कि Kabir को कितनी एग्जैक्टली सैलरी मिलेगी, Kabir को zoravar को एग्जैक्टली कितनी सैलरी मिलेगी, Kabir को कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, zoravar को कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, Parul को कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, Parul को अब कमीशन एग्जैक्टली कितना मिलेगा, हम ये भी निकाल सकते हैं। इन सब की इंटरेस्ट और वो इनकी सैलरी का, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का और आपका कमीशन का, सबका रेशियो निकाल लिया तो twelve twelve thirteen eight five fifty, इस तरह से Kabir की सैलरी आई ट्वेल्व बाई हंड्रेड इंटू एक साठ, जितना अवेलेबल प्रॉफिट है, यानी कि पंद्रह उन्नीस दो सौ। zoravar की सैलरी उन्नीस दो सौ, Kabir का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बीस आठ सौ, zoravar का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपका हो गया बारह आठ सौ, Parul का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया आठ हज़ार और Parul का कमीशन निकल कर आ गया अस्सी हज़ार। इस तरह से हम ये भी बता सकते हैं कि किसको कितनी सैलरी, कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और कितना कमीशन मिला होगा। तो ये भी एक तरीका है उस क्वेश्चन को सॉल्व करने का बच्चों।
और ऐसे में बच्चों देखिए profit and loss appropriation account कुछ इस तरह से बनेगा। नेट प्रॉफिट एक लाख पचपन हज़ार पाँच सौ, interest on drawing forty five hundred, ठीक है बच्चों, क्रेडिट साइड में ये तो इतने ही आने हैं। पार्टनर की सैलरी Kabir और zoravar को जो सच में मिला उन्नीस दो सौ, उन्नीस दो सौ, that is thirty eight four hundred. Interest on capital partner को जितना मिला, Kabir का बीस आठ सौ, zoravar का अट्ठा बारह आठ सौ और Parul का आठ हज़ार, और Parul को कमीशन जितना मिला अस्सी हज़ार। ये सब देख लीजिए, टोटल एक लाख साठ हज़ार हो गया। तो इस क्वेश्चन को इस तरह से भी सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है, ऐसे भी शो किया जा सकता है। और क्वेश्चन को इस तरह से भी सॉल्व किया जा सकता है, जहां पर आप देख सकते हैं Kabir को टोटल चालीस हज़ार मिला, zoravar को टोटल बत्तीस मिला और Parul को टोटल एटी एट थाउजेंड मिला। Net profit one fifty five five hundred और interest on drawing forty five hundred. तो दोनों तरीके सही हैं, ये किताब में दिया हुआ है, मैंने ये भी करा दिया, एक अपना तरीका भी हमने बता दिया बच्चों कि जिस तरह से किया जा सकता है क्वेश्चन।